गुड मॉर्निंग क्लास फर्स्ट, हाव यू आल, आई होप यू आल आ फाइन, सो क्लास यह आपका हिंदी का पीरिड है, अपनी हिंदी लिट्रेचर की बुक निकालिए भाशा पत, तो क्लास हम कौन सी मात्रा पढ़ रहे हैं आजकल, A की मात्रा, A से, A, D, A की मात्रा हम पढ़ रहे हैं तो आज हम उसके कुछ words जा आपके बुक में दिये हैं, वो रीड करेंगे, तो अपनी बुक खोलिए और पेज नंबर 33 पे आईए सभी, पेज नंबर 33, A की मात्रा, A की मात्रा के इन शब्दों का आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे, A, D, A, D, बौलिए सभी, A, D, A, D, मापे एकी मात्रा मे, ज, मेज, सापे एकी मात्रा से, ब, सेब, कापे एकी मात्रा के, लापे एकी मात्रा ले, के ले, पापे की मात्रा पे, अडा, पेड, भापे की मात्रा भे, अडा, भेड, तापे की मात्रा तेल जापे की मात्रा जेल फापे की मात्रा फेल भापे की मात्रा भेल भापे की मात्रा बे तापे आका डंडा टा बेटा भापे की मात्रा पे थापे आका डंडा ठा पेठा दापे की मात्रा दे, खा पे आका डंडा खा, देखा मापे की मात्रा में, रा पे आका डंडा रा, मेरा अब तीन अक्षर वाले शब्द हैं, र र, मापे की मात्रा में, श, रमेश ब, रापे की मात्रा रे, लापे बड़ी की मात्रा ली, ब, रे, ली नेक्स्ट, हा, थापे की मात्रा थे, लापे बड़ी की मात्रा ली, र, थे, ली स, हापे की मात्रा रे, लापे बड़ी की मात्रा ली, स, हे, ली स, सापे की मात्रा से, ह, रापे की मात्रा थे, लापे की मात्रा थे, रापे की मात्रा थे, लापे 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 की मात्रा थे, लाप तो आपने देखा चार अक्षर वाले शब्त को कैसे पढ़ते हैं हम पहले दो अक्षर पढ़ते हैं मिलाके फिर दो अक्षर पढ़ते हैं और फिर चारों को मिलाके एक साथ पढ़ेंगे तो आप सभी को एकी मात्रा के शब्दों को पढ़ना आ गया होगा आपको घर पे इसी तरह से प्रैक्टिस करनी है ताकि जब मैं लाइफ क्लास में आपसे ये शब्द पढ़वाऊं तो आपको सबको अच्छे से पढ़ने आते हों तो क्लास अब हम इस एकी मात्रा का बुक वक करेंगे पे नमबर 34 ये बुकवा कब हम करेंगे पहला जो प्रश्ण है वो क्या बोल रहा है चित्र देखकर उचित शब्द से मिलान करो यहाँ पे चार चित्र बने इन चित्रों से आपको इनका शब्दों का मिलान करना है सबसे पहले बना है सेब तो यह सब पे की मातरा सेब उन्हेंने मैच कर रखा है इसको आप ट्रेस कर देंगे लाइक दिस नेक्स्ट क्या बनाई ये करेला करेले की सबजी होती है ना हम खाते है करेले की सबजी तो करेला कहा लिखा है सबसे उपर लिखा है कर पे की मातरा रे लापया कर डंडला करेला करेला से इसको मैच कर देंगे डन अब यह क्या बना है क्लास यहाँ पर दो शब्द बचे हैं एक बचा है स, पापे की मात्रा पे, रा, सपे, रा और एक बचा है खापे की मात्रा खे, त, खेट तो यह क्या हो सकता है, खेट है इसको मैच कर देंगे इससे अब लास्ट क्या बचा है, स, पे, रा, स, पे, रा सपे, रा को सपे, रा से मैच कर देंगे डन एवरिवन अब प्रश्न दो है, उचित स्थान पर एक ही मात्रा लगाओ यह जो शब्द दिये हैं, आपको इन पर सही स्थान पर जहां एक ही मात्रा आनी चाहिए, वहाँ पर आपको एक ही मात्रा लगाओनी है तो यह लिखा है, र, म, श, अब इसमें हम मा पर एक ही मात्रा लगाओंगे तो क्या बन गया, र, मे, श, र, मे, श दूसरा है, र, पर लगाएंगे एक ही मात्रा तो क्या बन गया, र, ल, र, अभी आपने इस सब शब्द पढ़ेते, तो आपको याद आ रहोगा न, कहां पर लगाएंगे एक ही मात्रा अगला शब्द है, स, स, वा पर लगाएंगे एक ही मात्रा, फे, द, सफेद अगला शब्द है, प, हा पर एक ही मात्रा आएगी, हे, ली, पहे, ली अब क्लास आखरी प्रश्ण बचा है हमारा वर्ग पहेली में से एक ही मात्रा वाले शब्द धूनकर, यहाँ पे लिखने है आपको work पहेली मतलब यह जो puzzle दिया है यहाँ पर इसमें आपको एक ही मातरा के शब्द ढूणने है और फिर यहाँ पर उन्हें लिखना है जैसे उनोंने करावाय है हैं पर मेला ठीक है और उसको यहाँ पर लिखावाय है ढूण के तो आपको भी यहाँ पर ढूणने हैं पूरे इन दो बॉक्सेस के अंदर कोई भी कलर करना है तो यहाँ पर लिखेंगे इसको बापे की मातरा बे ल, बेल अगला शब्द यह बनेगा दापे की मातरा दे र, देर इसमें भी आपको कलर करना है यहाँ पर लिख देजे इसको अगला शब्द ये बनेगा थापे एकी मातर थे ला पर आकर डंडा ला थेला इसके अंदर भी आपको कलर करना है तो यहाँ पर लिख देजिए थेला थेला यहाँ पर भी देखिए एकी मातर है लेकिन आगे कोई शब्द नहीं बन पाएगा क्योंकि हेली या हेली सहेली कोई शब्द नहीं होता है तो इसलिए आखरी शब्द जो होगा वो ये बनेगा जबे की मातर है जेब इसमें भी आपको कलर करना है लिखे यहाँ पर जेब जेब I hope you all have completed your work so you all have to send your work to me through whatsapp before 2pm okay everyone दो बज़े से पहले आपको अपना काम मुझे whatsapp के माध्यम से भेजना है so that's all for today's class bye bye take care